हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। English की आज की क्लास में हम नंबर पढ़ेंगे। मतलब कि जैसे आपने हिंदी में वचन सुने होंगे ना, एक वचन और बहुवचन, वैसे ही आपके English में भी दो नंबर होते हैं, Singular और Plural। ठीक है, एक वचन में क्या होता था, एक का मतलब पता चलता था कि एक वस्तु है। ऐसे ही Singular में क्या होगा, एक वस्तु का पता चल गया, यानी कि वन थिंग, और Plural में मोर देन वन। ठीक है, इससे पहले जो आपकी लास्ट क्लास थी वो नाउन की थी, नाउन और काइंड्स ऑफ नाउन। तो वहाँ पर आपके नाउन और उसके काइंड जितने भी थे वो सब मैंने बहुत अच्छे से समझा दिए। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। There are two numbers in English. Two numbers हैं English में, कौन कौन से, Singular और Plural. ठीक है, हिंदी में आपके क्या होते थे, हिंदी में आपका एक वचन और बहुवचन होता था। संस्कृत आपके लास्ट सेमेस्टर में थी तो आपने वहाँ पढ़े भी होंगे। संस्कृत में कितने होते थे, तीन होते थे, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। ठीक है, अब हम आते हैं Singular number पर। ठीक है, देखो इन चीज़ों को ये आती होंगी, बहुत सारे बच्चों को आती होंगी, बहुत सारे बच्चों को नहीं भी आती होंगी। होता क्या है, एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाता है कि कोई भी आपको एक वर्ड दे दिया जाएगा, इसका Plural लिखिए, तो वहाँ पर फिर अगर आपको नहीं पता है रूल तो फिर आप वहाँ पर गलत कर देंगे, और क्वेश्चन आए हुए भी हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Singular, Singular noun है क्या, Singular number क्या है। A noun that denotes one person और thing is called singular number. यानी कि एक संज्ञा या एक नाउन जो केवल एक व्यक्ति या एक वस्तु के बारे में बताएगा वो क्या होगा, आपका Singular number होगा। ठीक है, जैसे बॉय हो गया, एक मतलब बॉय है ना, गर्ल यानी कि एक के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। Tree, pen, chair, mango, glass, child, book. ठीक है, तो ये क्या है, ये एक एक की बात हो रही है। अब आप कैसे Plural पहचानते, तो बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, अगर एस लगा हुआ मिलता है, एस या ई एस, तो वहाँ से हम पहचान लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं Plural numbers पे। तो a noun that denotes more than one person और sorry more than one person और thing is called plural noun या Plural number. ठीक है, तो यहाँ पर जो नाउन या जो संज्ञाएँ किसके बारे में मोर देन वन या इनकी एक से अधिक व्यक्ति, एक से अधिक वस्तु के बारे में बता रही होंगी, वो क्या होगा, आपका Plural noun होगा। ठीक है, जैसे बॉयज़ हो गया, बॉय का क्या होगा, बॉयज़, गर्ल्स, कई सारी लड़कियाँ। ठीक है, trees, pens, chairs, mangoes, glasses. ठीक है, चाइल्ड का होता है चिल्ड्रन। ठीक है, चाइल्ड्स नहीं करेंगे, अब इन्हीं चीज़ के रूल आपको पढ़ने हैं। ठीक है, चाइल्ड का होता है चिल्ड्रन, Plural है चिल्ड्रन वर्ड, और बुक का हो जाएगा बुक्स। ठीक है, अब नेक्स्ट आते हैं फॉर्मेशन ऑफ Plural. ठीक है, वहाँ तक तो बात आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ पर आपके कुछ रूल्स दिए गए हैं कि आपको कोई वर्ड दिया होगा तो उसका Singular, सॉरी उसका Plural कैसे बनाएंगे। ठीक है, और अगर कोई Plural दिया गया है वर्ड तो उसका Singular कैसे बनाएंगे। ठीक है, तो नॉर्मल हम क्या करते हैं कि कोई भी आपको वर्ड दिया गया होगा उसमें हम क्या कर देते हैं, एस जोड़ देते हैं और हमारा Plural बन जाता है। जैसे काउ, काउज, हाउस, हाउसेज, ठीक है। देखो एस ही जोड़ा है, ई एस नहीं जोड़ा है, सिर्फ अभी एस जोड़ा है, ई तो पहले से ही था। ऐसे tree, trees, plant, plants, book, books, sister, sisters, table, tables, cat, cats, dog, dogs, horse, horses, ठीक है। तो बस एस जोड़ने से हमारा काम हो जाएगा। कुछ ऐसे शब्द होंगे जिनमें एस नहीं ई एस जोड़ना पड़ेगा, तो उनको देख लेते हैं। नेक्स्ट रूल है आपका कि कुछ Singular नाउन जिनके अंत में O, X, C H, double S, S H, S और जेड आता है, उनमें हम क्या करते हैं, ई एस जोड़ देते हैं, ठीक है। उन नाउन में हम क्या करेंगे, ई एस जोड़ देंगे और Plural बन जाएगा, ठीक है। ओ वाले में आप ध्यान रखना कि जब ओ से पहले आपका कॉन्सोनेंट आता है तब आप जोड़ेंगे, ठीक है। ओ से पहले, जैसे मान लो जी लिखा है और फिर ओ आया है, तो ओ से पहले आपको कॉन्सोनेंट मिलेगा, ठीक है। ये मैं बाद में मुझे ध्यान आया तो मैं रूल अलग नहीं लिख पाई, इसी में मैंने ऐड कर दिया आपका, ठीक है। ओ से पहले अगर आपको कॉन्सोनेंट मिलता है तो आप वहाँ पर क्या जोड़ेंगे, ई एस, ठीक है। एक्सेप्शन सबके होते हैं, यानी कि अपवाद सभी में होते हैं। तो मैं इतना लेकर आई हूँ आपका कि आपका एग्ज़ाम में यहाँ से चीज़ें आ जाएँ, ठीक है। अभी Second Semester में आपकी पहली बार English है ना, तो अब जब आप फोर्थ में आएंगे ना तो वहाँ पर आपको और ज़्यादा चीज़ें मिलने लगेंगी, ठीक है। तो Second Semester के लिए आपका जितना पर्याप्त है English में वो सारा मैं लेके आई हूँ इसमें, ठीक है, Singular और Plural का, ठीक है। तो सबके लास्ट में आप देखते जाना। पहला क्या है, बस। बस में देखो एस मिला है, इसलिए हम क्या कर देंगे, बस ई एस जोड़ देंगे, बसेस, ठीक है। बेंच, सी एच मिल गया ना लास्ट में, तो बेंचेस हो जाएगा। सब पे मैंने लास्ट में अंडरलाइन कर रखी है, ठीक है। टॉर्च, सी एच मिलाना तो टॉर्चेस, बस ई एस जोड़ना है। वॉच, सी एच मिलाना तो watches, E S. Hero, O मिला और ओ से पहले कॉन्सोनेंट भी आ रहा है आर, तो देखो बस ई एस जोड़ना है। ऐसे क्लास हो जाएगा, डिश हो जाएगा, मैंगो, ठीक है, बफेलो आपका आया हुआ था, ठीक है। गैस, सॉरी ब्रश है यहाँ पर, ब्रश, बॉक्स, बुश, बुश जो झाड़ियाँ होती है ना वो है, ठीक है, बुशेस, ठीक है। फॉक्स तो फॉक्स भी हो जाएगा। अब ऐसे ही आपका ऑक्स भी होता है, तो ऑक्स याद रखना, ऑक्स का ये नहीं होगा, मतलब ऑक्स में आप ई एस जोड़ के आप इसका Plural नहीं बना पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अब ऑक्स वाला रूल मैं आपको आगे करवाऊंगी, ठीक है। अब आते हैं हम रूल नंबर थर्ड पे, जिन Singular नाउन के अंत में वाई हो और उससे ठीक पहले वॉवेल हो तो क्या करना है, वाई के जस्ट बाद आपको एस जोड़ देना है, ठीक है। जैसे देखिए बॉय, तो वाई है और वाई से पहले क्या है, वॉवेल है। वॉवेल कौन से होते हैं आपके, ए ई आई ओ और यू, ठीक है। अगर ये वॉवेल मिलते हैं तो क्या करना है, वाई वाले में आपको सिर्फ और सिर्फ एस जोड़ना है। जैसे बॉय तो बॉयज़ कर दिया, डे डेज कर दिया, की कीज कर दिया, टॉय टॉयज कर दिया, मंकी मंकीज कर दिया, वैली वैलीज कर दिया, ठीक है। बस एस जोड़ा है, बाकी वैसा का वैसा ही रहने दिया है। इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद करना, इस रूल पे आप अपना इम्पोर्टेंट डाल लो। और इसके जस्ट नीचे एक और है आपका कि जब वाई दिया हो और वाई से पहले वॉवेल ना होकर क्या हो आपका कॉन्सोनेंट हो, ठीक है। तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, वाई को हटा देंगे, बोलेंगे जाओ वाई तुम यहाँ से जाओ, तुम्हारा कोई काम नहीं है। और क्या करेंगे, वाई की जगह आई ई एस ऐड कर देंगे, ठीक है। इसमें हम वाई को हटाने के बाद आई ई एस को जोड़ेंगे, जैसे baby, B A B Y, ठीक है, वाई को हटाया, वाई की जगह हम क्या ले आएंगे, आई ई एस, ठीक है। ऐसी story, S T O R Y, तो स्टोरी का वाई हटाएंगे क्या आ जाएगा, आई ई एस। इसमें आप शायद देख पा रहे होंगे, देखो वाई से पहले आर है ना, और आर क्या होता है, कॉन्सोनेंट होता है, वॉवेल नहीं होता है। ऐसे यहाँ पर भी वाई से पहले क्या है, बी है, बी क्या है, कॉन्सोनेंट है, वॉवेल नहीं है, इसलिए सब में I S आया हुआ है, ठीक है, सॉरी आई ई एस, ठीक है। Lady, L A D Y, तो वाई हटाएंगे और L A D I E S, ठीक है। फैमिली आपका आया हुआ था, फैमिलीज हो जाएगा, बस आई ई एस जोड़ना है। City, C I T Y, Y को हटा के, क्योंकि वाई से पहले कॉन्सोनेंट है ना, तो क्या करेंगे, आई ई एस, ऐसे ही आपका आर्मी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि जब नाउन का अंत हो रहा हो किससे, एफ और एफ ई से, यानी कि कोई भी वर्ड हो, कोई भी नाउन हो, उसके अंत में एफ या एफ ई आ रहा हो, तो हमें क्या करना होता है, एफ और एफ ई दोनों को टाटा बाय बाय बोल देना है, और उसके बाद क्या करना है, वी ई एस को जोड़ देना है, ठीक है। जैसे नाइफ हो गया, नाइफ में क्या है, एफ ई आ रहा है ना, तो एफ ई को हटा के हम क्या कर देंगे, वी ई एस जोड़ देंगे, ठीक है। ऐसी लीफ, यानी कि लीफ पत्तियाँ होती है ना, पत्ती, एक पत्ती है, ठीक है, एल ई ए एफ, ठीक है, और इसका एफ को हटा के क्या कर देंगे, वी ई एस, यानी कि लीव्स। ऐसे ही थीफ था आपका, T H I E F, thief, तो थीफ का एफ हटा के वी ई एस जोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पर स्पेलिंग में मैंने थोड़ी बीच में ई हल्की सी बनी हुई है, तो इसको आप सही से लिख लेना, T H I E V E S, ठीक है। ऐसे ही सेल्फ है आपका, देम सेल्फ लगाते हैं ना, तो देखो देम सेल्फ नहीं होता, because आपका दे क्या है, दे Plural है, इसलिए वहाँ पर देम सेल्फ्स आता है, ठीक है। तो सेल्फ का Plural आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हिम सेल्फ होता है, ठीक है, हर सेल्फ होता है, क्योंकि ही और शी क्या है, Singular है, इसलिए उनके साथ सेल्फ का यूज़ करते हैं, और दे का आएगा तो देम सेल्फ यूज़ होता है, ठीक है। लाइफ हो गया आपका तो लाइफ हो जाएगा, इसी तरीके के बाकी आपके हो जाएंगे शेल्फ वगैरह, हाफ हाफ, ये सब, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं ओ वाला रूल, जो मैंने आपको भी पीछे बताया था ना, वहाँ पर कॉन्सोनेंट का यूज़ हुआ था, यहाँ पर क्या है, जिन नाउन के अंत में ओ हो और ओ से जस्ट पहले क्या हो आपका, वॉवेल हो, ठीक है। तो ओ के बाद हम केवल एस ऐड कर देते, जैसे रेडियो हो गया, देखो ओ से पहले वॉवेल है ना, ठीक है। ऐसे आपका बैम्बो भी हो जाएगा, ठीक है। वीडियो, ओ से पहले क्या है, ई आया हुआ है ना, तो सिर्फ हमें बस एस ऐड कर देना है और ये बन जाएगा, ठीक है। अब आप इन सारे रूल्स को अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो, या फिर शॉर्ट में आप एक पॉइंट बना के सिर्फ एग्जाम्पल एग्जाम्पल से इस चीज़ को ध्यान कर लो, ठीक है। स्टूडियो हो गया, रेशियो हो गया, इस तरीके से बन जाएंगे। कुछ नाउन में Plural बनाने के लिए हम वॉवेल को बस बदल देते हैं, उनमें जो वॉवेल दिए गए होंगे ना उनको चेंज कर देते हैं। जैसे मैन हो गया तो बस ई लगा देना है, फुट है तो फीट कर देना है, बस डबल ई कर देना है, ऐसे टूथ है तो टीथ कर देना है, गूज है तो गीज कर देना है, बस, ठीक है। उसमें ऐसे आपकी बस वॉवेल चेंज हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट मैंने ये डाल दी है क्योंकि इनका क्या है, ये ऐसे हैं कि ये पूरे के पूरे बदल जाते हैं, ठीक है। जैसे माउस का हो जाएगा माइस, ऑक्स का ऑक्सन, चाइल्ड का चिल्ड्रन हो जाएगा, पर्सन का पर्सन का Plural होता है प्यूपल, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना कि पर्सन आपका Singular शब्द है और Plural आपका कौन सा होगा, सॉरी Plural हो जाएगा आपका प्यूपल, ठीक है। फिश, फिश और शीप, ऐसे डियर हो गया, ये जो है आपके Singular और Plural में सेम टू सेम रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका मैं यहाँ पर दे देती हूँ, जैसे फादर इन लॉ हो गया, मदर इन लॉ हो गया, डॉटर इन लॉ हो गया, सन इन लॉ हो गया, यानी कि इन लॉ वाले जितने भी वर्ड हैं ना आपके, उन सब का अगर हमें Plural बनाना हो, क्या बनाना होगा, Plural, ठीक है। तो हमको क्या करना होगा, फादर में एस लगाना होगा, मतलब फादर का Plural, मदर का Plural, सन का Plural, डॉटर का, इन सब का Plural बनाना होगा। कुछ क्या करते हैं यहाँ पे लॉस कर दिया तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। लॉस गलत है, फादर्स इन लॉ होगा, Plural वर्ड क्या होगा, फादर्स इन लॉ, ना कि फादर इन लॉज, ठीक है। वो, वो होता है आपका अपेस्ट्रॉफी के, अपोस्ट्रॉफी के लिए, तो वो चीज़ अलग है, ठीक है। वो मैं आपको जब कराऊंगी पोजीशन तो वहाँ पर मैं आपको बता दूंगी उस चीज़ को अच्छे से, ठीक है। तो fathers in law, mothers in law हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट मैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट लेकर आई हूँ, जिसमें क्या है आपका जो कॉमन एरर आने का दिया गया है सिलेबस में, तो साथ के साथ पढ़ते हुए चलेंगे। जैसे नाउन हो गया, प्रोनाउन हो गया, तो इनसे जुड़ी जितनी भी आपकी एरर बन सकती है वो मैं साथ के साथ करवाती हुई चलूँगी, जिससे क्या है जब कॉमन एरर लास्ट में पढ़ेंगे ना तो वहाँ पर मैं आपको सिर्फ रिवीजन करवाऊँगी और आपको कॉमन एरर के जो पॉइंट्स है वो पहले से ही तैयार होंगे, ठीक है। जैसे कुछ शब्द आपके क्या होते हैं कि सदैव क्या है Singular ही रहेंगे, ठीक है, कुछ भी हो उनमें हम एस या ई एस लगाकर उनका Plural नहीं बना सकते हैं, सदैव ये Singular ही रहेंगे। जैसे एडवाइस, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन शब्द नहीं होता है, ठीक है, इंफॉर्मेशन होता है। लगेज, ठीक है, लगेजेस नहीं होगा। सीनरी होता है, सीनरीज नहीं होता, ठीक है, इस तरीके से याद रखना। Furniture, poetry, money, evidence, equipment, ये सारे वर्ड होते हैं, इन सब में ऐसे ई एस नहीं लगता है, ठीक है। एक बार फिर से बता देती हूँ, एडवाइस, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशंस नहीं होगा। लगेज शब्द सही है आपका, लगेजेस नहीं है। सीनरी सही है, सीनरीज सही नहीं है। ऐसी फर्नीचर करेक्ट होता है, फर्नीचर्स नहीं होता। कभी भी आप फर्नीचर्स नहीं लगाएंगे कि मेरे पास क्या है, दो फर्नीचर हैं तो दो, टू फर्नीचर्स नहीं कह सकते आप, ठीक है, उसका रूल अलग है। अगर आपको नंबर लगाना ज़रूरी है कि कोई चीज़ ऐसे बतानी कि वहाँ पर आपको नंबर लगाना ही लगाना है कि एक है या दो फर्नीचर है, तो आप वहाँ पर किस तरीके से लगाएंगे वो आपका नेक्स्ट पॉइंट है, वहाँ पर मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। तो अभी क्या है, इतना समझिए कि ये जो वर्ड आपके दिए गए हैं ये सब क्या है आपके Singular ही यूज़ होंगे सदैव, ठीक है, Singular Singular ही रहते हैं ये, कभी इनमें ऐसे ई एस नहीं लगाया जाता है। अब देखिए क्या है, यदि हमें नंबर प्रदर्शित करना ज़रूरी हो, हमें नंबर दर्शाना ही दर्शाना है, तो हम क्या करेंगे, ऐसी स्थिति में Singular नाउन बताने के लिए हम क्या करेंगे, ए पीस ऑफ, ए लग गया ना, यानी कि यहाँ पर एक बता देगा, ठीक है, ए पीस ऑफ फर्नीचर, यानी कि फर्नीचर का एक ही पीस है, ठीक है। एन आइटम्स ऑफ, यानी कि एक item, sorry an item of, items नहीं आइटम, ठीक है, ए काइंड ऑफ, ठीक है। तो यहाँ ऐसे में क्या होगा कि आप यहाँ पर Singular बता देंगे। अब हमें Plural बताने के लिए क्या करना होगा, पीसेस ऑफ, ठीक है, यानी कि पीस में ऐसे ई एस लगा देंगे हम, ठीक है। ऐसे आइटम्स, सॉरी यहाँ पर एल बना है, इसको सही कर लेना, आइटम है ये, ठीक है, आइटम्स हो जाएगा आपका, ठीक है, काइंड्स ऑफ ये हो जाएंगे। जैसे एग्जाम्पल दिया है मैंने यहाँ पर टेन, टेन पीसेस ऑफ, ठीक है, ten pieces of furniture correct है, ठीक है, टेन फर्नीचर्स रॉन्ग हो जाएगा आपका, ठीक है। टेन पीसीस ऑफ फर्नीचर कर सकते हो, फाइव पीसीस ऑफ फर्नीचर कर सकते हो, जो भी चेंजेस करेंगे वो पीस में वर्ड में करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, कुछ नाउन हमेशा Plural फॉर्म में ही होते हैं, इनके अंत में जो एस या ई एस लगा होता है हम उस एस या ई एस को हटाकर Singular नहीं बना सकते, मतलब इनमें पहले से ही एस या एस लगा होगा और ये Plural भी होंगे। यानी कि एक बात मैं ये बोल सकती हूँ कि इनके साथ अगर वर्ब की कोई भी फॉर्म आनी है, जैसे हेल्पिंग वर्ब अगर लगेगी तो वो क्या होगी आपकी Plural होगी। जैसे इज आर एम आपको अच्छे से आती है ना, आर किसके साथ यूज़ होता है, Plural के साथ यूज़ होता है और is Singular के साथ, यानी कि इनके साथ कभी भी अगर कोई हेल्पिंग वर्ब आएगी तो वो कैसी आएगी, Plural आएगी, ठीक है। आर लगा देती हूँ मैं, इससे याद रहेगा आपको, ठीक है। जैसे आपका सीजर्स हो गया, ठीक है, कैंची, कस्टम्स, ठीक है, जो कस्टम वो शुल्क लगता है ना आपसे, सीमा शुल्क, उसको बोलते हैं कस्टम्स। सेविंग्स, सराउंडिंग्स, ठीक है, सराउंडिंग नहीं होता है, सराउंडिंग्स होता है, और वो भी ये क्या है, Plural है, Singular नहीं है, ठीक है। पैंट्स, ट्राउजर्स, ठीक है, ये क्या है आपके Plural है, इनका Singular नहीं बनाया जा सकता। ऐसे ही आपके कुछ नाउन ऐसे हैं कि जिनके अंत में एस तो लगा होता है, ठीक है, पर ये Plural ना हो के सदैव Singular यूज़ होते हैं, ठीक है। एस लगे होने से अब आप ये समझ सकते हो कि हम इसमें क्या है, एस लगा है तो हम इन्हें Plural में काउंट नहीं कर सकते, यानी कि इनके साथ अगर वर्ब की फॉर्म आएगी तो कौन सी आएगी, इज़ वाली या हैज़ वाली, ठीक है, Singular वाली आएगी। जैसे मीज़ल्स, बीमारियां इसमें आती हैं, और आपके जो सब्जेक्ट हैं कुछ, जैसे मैथमेटिक्स हो गया, सिविक्स हो गया, ठीक है, ये सब पॉलिटिक्स हो गया, ये आ जाएंगे इसमें, ठीक है। Measles, mumps, rabies, mathematics, civics, news, ठीक है। अब इनका एस नहीं हटा सकते, ठीक है, ना ही इनमें एस ई एस जोड़ सकते हो, ठीक है। ये क्या है, Plural, आपको देखने में तो ये Plural लग रहे होंगे, लेकिन इनके साथ वर्ब कैसी आएगी आपकी, Singular वाली आएगी, क्योंकि ये क्या है आपके Singular जैसे यूज़ होंगे। जैसे the news, the news are true, ये गलत है, ठीक है, सही क्या है? The news are, sorry, the news is true, the news is true, is लगा हुआ है इसलिए ये करेक्ट है और आर लगा हुआ है ये गलत है। ये कॉमन एरर में देते हैं वो, ठीक है। आपको सेंटेंस देगा और बोलेगा कि इसमें क्या गलती है या फिर ये करेक्ट है या नहीं करेक्ट है, या फिर इसमें से जो भी गलती है उसको सही करके लिखिए, ठीक है। नेक्स्ट आपका रूल है कि कभी आपको ऐसा मिल जाए कि आपको दो नाउन मिल रहे हैं एक साथ, बीच में प्रपोजिशन लगा हुआ है, जैसे सिटीज़ आफ्टर सिटी, तो ये वर्ड गलत है। सिटीज़ आफ्टर सिटीज़ नहीं होता है, सिटी आफ्टर सिटी होता है। ऐसे ही पेजेस आफ्टर पेजेस नहीं होता है, ठीक है, पेज आफ्टर पेज होगा, ठीक है। डोर्स आफ्टर डोर्स नहीं होगा, डोर आफ्टर डोर होगा। तो समझ गए होंगे आप, ठीक है, कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। इसमें क्या है, एस या ई एस लगा होगा तो वो वाला आपका रॉन्ग होगा। मतलब दो नाउन जब प्रपोजिशन से जुड़े हुए हैं आपके, तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, Singular वाला चूज़ करेंगे, ठीक है। ऐसे ही कलेक्टिव नाउन का एक रूल है आपका कि जब कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन क्या होते हैं आपकी कलेक्शन होगा, ठीक है। किसका कलेक्शन होगा, किसी भी व्यक्ति का हो सकता है या वस्तु का हो सकता है, ठीक है। तो कलेक्टिव नाउन हमेशा क्या है कि आपके Singular फॉर्म में ही यूज़ होते हैं जनरली, ठीक है। लेकिन अब क्या है कि किसी कलेक्शन में आपस में मतभेद हो गया, ठीक है, कोई अपना अलग बात कह रहा है, किसी का मानना कुछ अलग है, दूसरे वाले का मानना कुछ अलग है, तो ऐसे में क्या होगा, तब ये जाके आपके Plural बन जाते हैं, ठीक है। जैसे our team is the best team, यानी कि हमारी जो टीम है वो क्या है, बेस्ट टीम है। तो यहाँ पर एकता है ना, सब में यूनिटी है ना, इसलिए हमें कौन सी वर्ब यूज़ करनी होगी, इज़, क्योंकि ये यहाँ पर क्या है, जो टीम वर्ड है वो क्या है, यहाँ पर Singular यूज़ हो रहा है, ठीक है। ऐसे ही the team are divided over the issue of captainship, यानी कि जो टीम है वो डिवाइड हो चुकी है, अब टीम अलग-अलग हो गई है, मतभेद हो गया है टीम में, किस वजह से, कैप्टनशिप के लिए। तो यहाँ पर जो टीम वर्ड है वो क्या हो जाएगा, अब ये Plural हो जाएगा, और जो हम वर्ब लगाएंगे इसके साथ वो क्या लगेगी, आर लगेगी, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट जो था मैंने भी आपको समझाया था कि इन लॉ वाले जो वर्ड होते हैं, जैसे son in law, daughter in law, mother in law, sister in law, brother in law, ठीक है। तो इनमें क्या करना है आपका, आपको कि जब Plural बनाना है तो, तो सन्स हो जाएगा, जब इनका एपोस्ट्रॉफी बनाना होता है तो हम लॉज कर देते हैं, ठीक है, लॉ के बाद हम लगाते हैं एपोस्ट्रॉफी, ठीक है। इन चीज़ों को ध्यान रखना, आपकी एरर वगैरह अगर बनेगी तो यहाँ से बन जाएंगी, ठीक है। अगर थोड़ा बहुत कुछ रह भी गया होगा तो वो हम लास्ट में जब एक बार देखेंगे पूरा एक साथ रिवीजन, तो उसमें मैं आपको सब कुछ करवा दूंगी, अगर कुछ बचा भी होगा इसमें से, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम जेंडर पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर करिए। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.